Ranbir Kapoor को अपनी पर्सनल लाइफ बहुत ही ज़्यादा पसंद है, जिसके चलते वो सोशल मीडिया हैंडल्स पर भी नहीं है और जब भी वो रेस्टोरेंट्स पर या कहीं भी स्पॉट होते हैं तो वो अपनी वाइफ आलिया भट्ट के साथ ही स्पॉट होते हैं। लेकिन आज रणबीर कपूर नजर आए थे उनकी वाइफ आलिया भट्ट, प्रोड्यूसर करण जौहर और साउथ के सुपरस्टार जूनियर एन टी आर के साथ।
Alia ma'am, Alia ma'am.
वहीं उनको ज्वाइन करने के लिए पहुंचे थे newly purchased Land Rover Range Rover L W B three point zero में ऋतिक रोशन उनकी गर्लफ्रेंड शाबा आज़ाद के साथ। और ये बॉलीवुड फैंस के लिए तो बहुत ही बड़ी खबर हो सकती है अगर इन सब का एक मिलकर के कोई अपकमिंग प्रोजेक्ट आ रहा हो, क्योंकि रणबीर कपूर को ऋतिक रोशन के साथ रेयरली स्पॉट किया जाता है और आज ये लोग साथ में नजर आए तो शायद से कोई बड़ी मीटिंग हो रही है अपकमिंग प्रोजेक्ट को लेकर के। और अगर कोई प्रोजेक्ट से रिलेटेड अपडेट आता है तो वो नेक्स्ट वीडियो में जरूर कवर अप करेंगे। अगला अपडेट निकल के आ रहा है महादेव बैटिंग ऐप को लेकर के। आज इंडियन एक्टर और फिटनेस आइकन साहिल खान को अरेस्ट किया है मुंबई पुलिस ने। उनको अरेस्ट किया गया है छत्तीसगढ़ से और उसके बाद लाया गया है मुंबई। और क्या आप लोगों को पता है साहिल खान ने बेल की रिक्वेस्ट भी डाली थी अरेस्ट होने से पहले बॉम्बे हाई कोर्ट में, लेकिन बॉम्बे हाई कोर्ट ने उस रिक्वेस्ट को रिजेक्ट कर दिया था और उसके बाद ही मुंबई पुलिस ने इनको अरेस्ट किया है। महादेव बैटिंग एक बहुत ही पॉपुलर बैटिंग ऐप थी जिसको बहुत से सेलिब्रिटीज़ ने प्रमोट किया था। इस केस के अंदर रणबीर कपूर और श्रद्धा कपूर जैसे सेलिब्रिटीज़ के नाम भी आए थे और उसी केस से रिलेटेड आज साहिल खान को अरेस्ट किया गया है। और पुलिस के अनुसार ये स्कैम फिफ्टीन थाउजेंड करोड़ रुपीस से भी बड़ा है और साहिल खान पहले ऐसे शख्स नहीं जिनको अरेस्ट किया गया है। थोड़े दिन पहले मुंबई पुलिस ने एक आदमी को और अरेस्ट किया था और उसके बाद आज साहिल खान को अरेस्ट किया है। और ये केस चल रहा है लगभग थर्टी टू पीपल्स के ऊपर, जिसमें साहिल खान का भी नाम है। और कुछ ही दिनों पहले साहिल खान ने मॉडल से शादी की थी और उसकी उन्होंने खबर दी थी उनके इंस्टाग्राम हैंडल पर। और अरेस्ट होने के बाद साहिल खान ने कहा कि मुझे इंडिया के जुडिशरी सिस्टम पे पूरा विश्वास है, मैं गिल्टी नहीं हूँ तो मैं बाहर जल्दी आऊँगा। और साहिल खान से इंटरोगेशन करेगी स्पेशल इन्वेस्टिगेशन टीम यानी कि एस I T. वहीं ई डी भी जांच कर रही मनी लॉन्ड्रिंग केस में और ई डी जांच करेगी इनके मोबाइल फोन्स, लैपटॉप और टेक्निकल इक्विपमेंट्स ताकि कुछ क्लू मिल पाए। तो अब देखना ये होगा क्या साहिल खान इस केस में गिल्टी प्रूफ होते हैं या ये जल्दी बाहर निकल के आ जाते हैं। आपकी क्या राय है कमेंट्स करके जरूर बताना। अगला अपडेट निकल के आ रहा है आईपीएल को लेकर के। वैसे तो आरसीबी प्लेऑफ की रेस से बाहर हो चुकी है, लेकिन आज आरसीबी ने रिकॉर्ड बनाया है। आज आरसीबी ने सबसे फास्टेस्ट दो सौ रन चेस किया है। वहीं Will Jacks ने सिक्स मिनट में फिफ्टी से लेके हंड्रेड रन तक स्कोर किए और विराट कोहली का भी बहुत ही एपिक रिएक्शन था उनको देखने के बाद। सिक्स बज के फोर्टी वन मिनट पे Will Jacks खेल रहे थे फिफ्टी रन पे, वहीं सिक्स बज के फोर्टी सेवन मिनट्स पे उन्होंने उनकी हंड्रेड कंप्लीट कर ली थी। तो बहुत ही एक्सप्लोसिव तरीके से बैटिंग की थी Will Jacks ने। तो गाइज बस आज के लिए इतना ही। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना। Thank you so much guys.